आज इस वीडियो में हम बात करेंगे periods के बारे में, periods क्या होते हैं, कौन सी age से start हो जाते हैं, girls के periods कौन सी age तक रहते हैं और अगर period नहीं आ रहे हैं, miss हो जाते हैं, तो इसका क्या मतलब हो सकता है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी बेरी से 13 years की age से लेके 50 years तक की जो age होती है, इसको reproductive age कहा जाता है women की तो normally क्या होता है कि 13 की age से जादा तर लड़कियों की periods start हो जाते हैं उसके बाद ये हर महीने continuously periods आते रहते हैं करीब 50 years की age तक, इसके बाद periods आना बंद हो जाते हैं हर महीने reproductive age की ladies को 3-4 दिन के लिए करीब bleeding होती है वेजायना में से, इसको menstruation कहा जाता है या फिर periods भी बूला जाता है, तो ये regularly हर महीने आते हैं, periods जात तर महीलाओं में 28 days की cycle होती है अगर हम एक menstrual cycle की बात करते हैं, तो इसका मतलब होता है, period का जो पहला दिन होता है उससे लेके अगले period का जो पहला दिन होता है, इसको एक menstrual cycle माना जाता है generally लड़कियों को हर 28 days पे period आ जाता है, लेकिन इसमें 2-3 दिन आगे पीछे हो सकते हैं, normal है जादा तर ladies के साथ होता है, तो exactly 28 days की बजाए कई बार 32 days की cycle हो जाए या 28 days से थोड़े एक दो दिन पहले period आ जाए, वो भी normal होता है इस तरीके से जो periods आते हैं, हर महीने करीब 3-4 दिन तक bleeding होती है तो इसमें normally 20 ml से लेके 60 ml blood loss हो जाता है girls के हर महीने जो ये 3-4 दिन के लिए लड़कियों को bleeding होती है, वेजाएने के through blood आता है इसको manage करने के लिए पहले के जमाने में कपड़ा यूज किया जाता था कपड़े को fold करके अच्छी तरीके से कई सारे folds बनाके उसको लड़कियां use करती थी जिससे की bleeding को manage किया जा सके और इधर उधर stains ना लगे, दाग धबे ना लगे लेकिन आज की date में बहुत अच्छे-च्छे sanitary pads available है अलग-अलग companies के जिनको की आजकल use किया जाता है ये काफी comfortable होते हैं क्योंकि इसमें गीला पन नहीं महसूस होता है इन pads में generally cotton होती है अंदर blood को absorb करने के लिए और जो अच्छी quality के pads आते हैं उनमें generally जो उपर जो layer होती है वो ऐसी होती है जो कि blood को या fluid को absorb कर लेती है और उसके बाद फिर वापस surface पे आने नहीं देती तो उसके वज़े से कपड़ों में जैसा गीला पन महसूस होता था वैसा इन pads के साथ गीला नहीं महसूस होता है और काफी comfortable ये रहते हैं दूसरा ये कई size के आते हैं जैसे कि कुछ टड़कियों को कम bleeding होती है किसी को बहुत जादा bleeding होती है तो उस case में different size के sanitary pads भी आते हैं अगर bleeding कम हो रही है तो कम size का sanitary pad यूज कर सकते हैं और अगर bleeding जादा होती है तो बड़े size के pads भी available होते हैं उनको यूज किया जा सकता है तो आज की जमाने में periods को manage करना काफी easy होता है sanitary pads की help से एक बार जब एक sanitary pad full हो जाता है यूज के बाद तो इसको एक paper में wrap करके करके उसके बाद ही उसको dispose off करिए कई सारे sanitary pads जो आते हैं उनमें तो आजकल साथ में disposable bags भी आते हैं black color के होते हैं जनरली उसमें उसको फिल करके फोल्ड करने के बाद फिल करके उसको dustbin में fake आ जा सकता है अगर नहीं available है तो उस case में old newspapers यूज किये जा सकते हैं इसको fold करके wrap करके throw away करने के लिए इस तरीके से हमने जाना कि period क्या होता है अब यह जाना ज़रूरी है कि period क्यों होता है female body में एक organ होता है जिसको uterus कहा जाता है English में इसको हिंदी में गरभाश है या बच्चेदानी भी बोलते हैं जब lady pregnant होती है तो baby जो होता है वो इसी organ में grow करता है और यही organ baby को support करता है और pregnancy maintained रहती है तो इस pregnancy के event के preparation के लिए uterus अपने आपको हर महीने तयार करता है हर महीने उसकी जो अंदर की lining होती है वो thick होती जाती है मोटी होती जाती है अपने आपको pregnancy के लिए तयार करने के लिए अगर वहाँ पर pregnancy हो जाती है तो वो uterine lining जो होती है वो maintained रहती है मतलब गिरती नहीं है ज़रती नहीं है shed off नहीं होती है maintained रहती है और उस pregnancy को support करती है लेकिन अगर pregnancy नहीं होती है तो ये जो uterine lining होती है ये shed off कर जाती है यान कि गिर जाती है और साथ में क्योंकि blood vessels भी damage होते हैं तो वहाँ पर bleeding भी होती है इस तरीके से blood और mucos का discharge vagina के थूँ हो जाता है bleeding हो जाती है तो ये करीब 3-4 दिन तक bleeding रहती है हर महीने और next cycle में next menstrual cycle में फिर से uterus अपने आपको prepare करता है pregnancy के लिए again अगर pregnancy नहीं होती है तो वहाँ पर bleeding हो जाती है और uterine lining shed off कर जाती है अब हम बात कर लेते कि अगर pregnancy हो गई तो क्या होगा अगर pregnancy हो गई तो उस condition में ऐसे hormones release होते हैं body में जो कि uterine lining को shed off नहीं करने देते हैं और uterine lining maintained रहती है पूरी pregnancy भर तक और वहाँ पर बेबी की growth को support करती है तो यानि कि अगर period miss होता है तो ये भी इसका एक कारण होता है कि pregnancy हो सकती है अगर pregnancy हो जाती है तो फिर पीरियड नहीं आता है और पूरी 9 months जो pregnancy के होते हैं उसमें periods नहीं आते हैं तो पीरियड को periods के time पे काफी pain होता है discomfort होता है bad rest लेना पड़ जाता है ये खासतोर पे जब periods नए नए start होते हैं 13 साल की उमर के बाद और teenage group में जो girls होती है उनको जादा इसमें problem होती है तो इसके लिए सिकाई करी जा सकती है इसके लिए मेरा एक वीडियो भी है जिसमें मैंने period के दौरान पेट में दर्द क्रूम होता है और इसको कैसे manage किया जा सकता है कैसे ठीक किया जा सकता है इसके मेरा एक वीडियो है इसका link में आपको आई बटन में दे दूगी आप इसको देख सकते हैं अगर आपको भी period में problem होती है तो यह period के time पे जो pain होता है discomfort होता है उसको medical language में dysmenoria कहा जाता है जैसे जैसे age बढ़ती है तो यह dysmenoria की problem भी धीरे-धीरे कम होती है और आम को इतनी problem हो periods के दौरा लेकिन जादा तर girls को थोड़ा discomfort होता है और किसी किसी को pain बहुत जादा severe हो जाता है जिसके लिए bad rest भी लेना पड़ता है तो hopefully आज का यह video आपको कुछ useful लगा होगा काम का लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो इस video को like कीजिए और मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए मैं